Hello everyone, welcome to my channel CAIIB with Ashok. Friends, आज हम BANK PROMOTION EXAM में एक और GOVERNMENT SCHEME पढ़ेंगे जिसका नाम है PM SVANidhi 2, है ना। PM SVANidhi 2.0 कह लीजिए, PM SVANidhi सेकेंड डोज कह लीजिए, सेकंड ट्रेंच कह लीजिए, उसके बारे में ही। तो PM SVANidhi जो स्कीम है उसका अगला पार्ट आया, यानी जैसे प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम में दूसरा पार्ट आया था, उसी तरीके से इसका भी दूसरा ट्रेंच आया है, दूसरा डोज आया हुआ है। तो this scheme is called second tranche of PM SVANidhi scheme. इसको सेकंड ट्रेंच कहते हैं, आप सेकंड डोज कह लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये है prime minister street vendor Atmanirbhar Nidhi, है ना। PM SVANidhi scheme का फुल फॉर्म है prime minister street, uh, vendors Atmanirbhar Nidhi. इसका सेकंड ट्रेंच के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं। इसकी जो मिनिस्ट्री है वो है हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर, है ना। Housing and urban affair ministry इसका मेन जो है मिनिस्ट्री है इम्प्लीमेंटेशन के लिए, और ये स्कीम इम्प्लीमेंट कर रही है सिडबी की सहायता से, है ना। किस बैंक की सहायता से? सिडबी बैंक की सहायता से इम्प्लीमेंट की जा रही है। इसमें मैक्सिमम दो बीस हज़ार रुपये तक का लोन मिल सकता है। जो पहला आया था PM SVANidhi, उसमें मैक्सिमम दस हज़ार रुपये का लोन दिया जा सकता था, इसमें मैक्सिमम बीस हज़ार रुपये का लोन दिया जा सकता है। लेकिन मिनिमम का भी क्राइटेरिया है कि कम से कम आपको पंद्रह हज़ार रुपये का लोन देना होगा। ध्यान रखिएगा कि इसमें मैक्सिमम लोन कितना मिल सकता है, बीस हज़ार रुपये का, लेकिन मिनिमम पंद्रह हज़ार रुपये का लोन आपको, अ, स्वनिधि 2.0 के तहत देना ही होगा। PM SVANidhi beneficiary must have done timely repayment of previous loan दस हज़ार रुपये का अंडर, अ, PM SVANidhi scheme. तो यहाँ पर लोन उसको तभी मिलेगा जब जो पुराना वाला दस हज़ार रुपये का लोन लिया था उसका भाई टाइमली रीपेमेंट कर दीजिए। अगर पता चला कि आपका अकाउंट जो है एनपीए हो गया है, पहला ही वाला अकाउंट एनपीए हो गया, तो आपको दूसरे वाले का बेनिफिट नहीं मिलेगा, पुराना वाला लोन आपको टाइमली चुका देना होगा। The loan which are settled by CGTMSE are not eligible for second loan because first loan account become NPA. अब अगर मान लीजिए जो पहला लोन लिया था उसको CGTMSE ने सेटल किया, क्यों? क्योंकि आपने पैसा ही नहीं वापस किया तो CGTMSE को पैसा वापस करना पड़ा बैंक को, तो ऐसे केस में आपको सेकंड लोन नहीं मिलेगा, you are not eligible for that, क्योंकि आपका पहला लोन ही एनपीए हो गया था। जो आपको लोन मिलेगा वो वर्किंग कैपिटल टर्म लोन के रूप में ही मिलेगा, ठीक है। उसका जो सेकंड, अ, जो लोन आपको ट्रेंच मिल रही है उसका लोन पीरियड 18 महीने का है, यानी आपको 18 महीने में ये पैसा वापस करना होता है। कितने दिनों में? 18 महीनों में आपको सेकंड ट्रेंच का पैसा वापस करना होगा। इंटरेस्ट सब्सिडी इसमें भी 7% की ही मिलेगी। कब तक मिलेगी? 31 मार्च 2022 तक 7% की इंटरेस्ट सब्सिडी मिलेगी, जो कि हर क्वार्टर में कस्टमर के अकाउंट में क्रेडिट हो जाया करेगी, और उसके लिए हमें उसका अकाउंट खोलना पड़ेगा, कौन सा, करंट अकाउंट या सेविंग अकाउंट, ठीक है। और कैशबैक डिजिटल ट्रांजैक्शन पर मिलेगा, जैसे ट्रेंच 1 में मिलता था वैसे ही उसको कैशबैक जो है डिजिटल ट्रांजैक्शन पर मिलेगा। और क्रेडिट गारंटी इसमें भी CGTMSE provide करेगा। सेकंड ट्रेंच के लोन जो बांटे जाएँगे बैंक द्वारा उसमें भी जो है C G, टीएमएससी जो है आपको क्रेडिट गारंटी देगा, बशर्ते कि वो इकतीस मार्च तक, इकतीस मार्च 2022 तक अगर लोन डिसबर्स हो जाए फ्रेंड्स। ओके, तो ये है बेसिक बातें PM SVANidhi 2.0 के बारे में। तो पहली बात ये PM SVANidhi का फुल फॉर्म होता है prime minister street vendor Atmanirbhar Nidhi होता है। इसका ये सेकंड ट्रेंच है। इसमें जो है पहले ट्रेंच में कितना लोन दे सकते थे मैक्सिमम दस हज़ार रुपये का, दूसरे ट्रेंच में कितना दे सकते हैं बीस हज़ार रुपये का, लेकिन मिनिमम कितने का दे सकते हैं पंद्रह हज़ार रुपये का लोन आपको देना ही देना होगा। ठीक है, उसके बाद में आपको लोन तभी मिलेगा जब पहला वाला लोन जो आपने दस हज़ार रुपये का लिया था उसको आपने टाइमली रीपेमेंट कर दिया है, आपने डिफ़ॉल्ट नहीं किया, आपने उसे एनपीए नहीं होने दिया, ये सारी बातों का अगर ख्याल रखा है तो आपको दूसरे ट्रेंच का फ़ायदा मिलेगा। अब अगर कोई लोन सेटल किया गया सीजीटीएमएससी द्वारा, सीजीटीएमएससी तभी सेटल करेगा जब आप पैसा वापस नहीं करोगे तो बैंक को सीजीटीएमएससी को पैसा देना पड़ता है। तो अगर ऐसा हुआ इसका मतलब आपने पहला वाला लोन चुकाया ही नहीं है तो आप दूसरा वाला लोन कैसे लेंगे। जो आपको लोन दिया जाएगा वर्किंग कैपिटल टर्म लोन के रूप में दिया जाएगा और आपको इसको रीपेमेंट करना होगा 18 महीने के लिए ये लोन दिया जाएगा। कितने महीनों के लिए? 18 महीनों के लिए लोन दिया जाएगा। सात परसेंट की इंटरेस्ट सब्सिडी आपको अवेलेबल रहेगी, क्वार्टरली मिलेगी, इकतीस मार्च 2022 तक ये अवेलेबल रहेगी। अगर आप डिजिटल ट्रांजेक्शन करते हैं तो कैशबैक आपको मिलेगा, जैसे ट्रेंच वन में प्रोवाइड किया गया था, और credit guarantee CGTMSE provide करेगा। इकतीस मार्च 2022 तक जो भी लोन डिसबर्स होंगे उन पर सीजीटीएमएससी अपना क्रेडिट गारंटी प्रोवाइड करेगा। डिजिटल ट्रांजेक्शन का अगर आपको याद हो, पहली 50 ट्रांजेक्शन के लिए एक रुपये पर ट्रांजेक्शन के हिसाब से टोटल पचास रुपये मिलते हैं। उसके बाद वाली जो अगली 50 ट्रांजेक्शन होंगी उसके लिए 50 पैसे पर ट्रांजेक्शन के हिसाब से आपको टोटल पच्चीस रुपये प्राप्त होंगे, है ना। उसके बाद में अगली जो 100 ट्रांजेक्शन आप करोगे उसमें 25 पैसे पर ट्रांजेक्शन के हिसाब से आपको टोटल पच्चीस रुपये और मिलते हैं। तो कुल मिलाकर के आपको सौ रुपये का कैशबैक मिल जाता है टोटल 200 ट्रांजेक्शन पर। ये हो गया डिजिटल, जो हमें डिजिटल बेनिफिट मिल रहा है। ठीक है मैम, तो इसी के साथ में पीएनबी स्वनिधि 2.0 भी हमारी यहाँ पर ख़त्म होती है। Thank you so much.